हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम बैक आज की क्लास में बात करने वाले हैं एक कुश्चन की जिसमें हमसे पूछा गिया है मतलब कोई एक पॉजिटिव इंटीजर है अब हमें क्या करना है एक फॉर्म ऐसी लिखनी है या प्रूफ करनी है जिसमें सारे के सारे हमें इवन नंबर में ठीक है तो वो क्या होगी चलिए कुश्चन को सौल करते हैं देखिए बहुत आसान सा कुश्चन है है समझी है अगर हमम की वालू हमारे पास क्या होंगी है पॉसिटिव इंटीजिर मतलब से स्टेर स्टाओंगी इंटकी यह सारी वैल्यूस हूंगी आप ईंपना हैं पाता है कि जीरो ना तो ऊश्टीव वोता है ना फॉसित एक होता है तो अन से स्टार्ट होंगे एंक की सारी वैल्यूज होंगी अप्टी siamo in फाइन या में पाता है का अगर हम देखिए for the M is equal to one अगर हम एमज kanal टू वन की बात करें तो और हमें निकाले टू एंट टू एम अगर हम निकालें तो हमारे पास नंसर कितना ही तो क्योंकि एम की वालुव रखेंगे तो तू आ जाएगा अगर हम बात करें पौर एम इस इकॉल टू की ठीक है वन लिया फिर टू लेंगे तो टू एम कितना निकलेगा ए फोर आ जाएगा पाइट इस फॉर एम इस उकल टू थ्री अगर हम लें तो टू एम हमारे पास सिक हो जाएगा फॉर एम इस उकॉल टू फोर तो टू एम कितना हो जाएगा एट आप समझ पार हो पैटन अगर हम एम की वाल्यू वन से ले कड़के ले कड़के चलते हैं और हम कोई अपनी तरफ से में तू एम मान लिया है अब इस इसमें वाल्यू को अगर हम पूट कर रहे है तो दफिया अंसर हमारे क्या आ रहा है two four six eight आर है two four six eight का मतलब क्या है या सारे के सारे हमारी जो वैल्यू आ रही है सारी सारी क्या है इवें है और पॉजिटीव है राइट उन्ड़िस तहीं공 है इवें में पॉजि het क्या से are a कि हगह ऑल आर पॉजिटिव इवन कि एर एक पॉजिटिव राइट थारय के सारी है तो मतलब अगर हम टूने मतलब क्या है एक इस तरह से बहुत सारी निकलेंगे आपकी वाली पूट करते जाओंगे यह वाली निकलती जाएंगे डाट मींस जो हमारा टू है टू है ना टू एम वही हमारा क्या होगा वह फॉर्म होगी जिससे हमें सारे के सारे क्या मिलेंगे इवेन इंटीजर मिलेंगे तो आप यहां पर लिखना पड़ेगा आपको अब हमें इसको लिखना कैसे है तो मैं आपको बता दिता हूं हैंस हैंस टू एम है इस दड़ रिक्वाइड आप इतना लिख दो कि बहुत है ठीक है तो टू एम ऐसी फॉर्म है जिसमें हम एम की कोई भी पॉजिटिव इंटीजर की वैलू डालेंगे हमें क्या मिलेगा सारे के सारे इवन मिल जाएंगे यहीं हमें प्रूफ करना था बस आप इतना लिखोगे आपका आंसर हैंड़ पर ठीक है तिल दन गुद्बाई